Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं आपके SRI DEV SUMAN UNIVERSITY के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है। और इसमें अभी थोड़ी देर पहले हमने हिस्ट्री का VOCATIONAL QUESTION BANK अपलोड किया था। तो अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट्स नहीं भी हैं और आप POLITICAL SCIENCE के स्टूडेंट्स हैं तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे हिस्ट्री के स्टूडेंट्स तक वो VOCATIONAL COURSE जो हमने QUESTION BANK अपलोड किया है सभी तक पहुँच पाए। और अब है POLITICAL SCIENCE का। POLITICAL SCIENCE के जो QUESTION BANK है और इसमें आपका VOCATIONAL COURSE में जिन स्टूडेंट्स के पास ये है, पेपर का नाम आपको पता ही है, issues of rural government. तो इसका हिंदी रूपांतर आएगा ग्रामीण सरकार के मुद्दे। जो गाँव की सरकार होती है उसके क्या मुद्दे होते हैं, उनको क्या किन समस्याओं का वो सामना करते हैं, सब कुछ आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है हमने पेपर बनाया है। कल कुछ स्टूडेंट्स की क्वेरी जा रही थी, उनके पास सिलेबस भी नहीं है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, तो सिलेबस की एक हम वीडियो बना देंगे, 2-4 मिनट की सिलेबस भी आपके साथ हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही हम कंसल्ट कर लेंगे, तो आप देखिएगा। तो चलिए बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अभी तक वीडियो शुरू हो चुकी है, एक लाइक तो बनता है। और यहाँ पर आपको 20 से 21 तक के हमने क्वेश्चंस बैंक बनाया है आपका, और 20 क्वेश्चंस में डेफिनेटली आपके 10 से 12 क्वेश्चन ज़रूर आएँगे एग्जाम में, और जिसमें आपके अच्छे नंबर भी बन सकते हैं। और यहाँ पर अगर हिंदी मिरर से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन हिट कर लें, क्योंकि आपका हमारा साथ फर्स्ट सेम से लेकर सिक्स सेम तक रहने वाला है और सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलने वाली है, आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड, आपके एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड, आपके रिजल्ट से रिलेटेड, और आप जो पढ़ रहे हैं उन सबसे रिलेटेड आपको QUESTION BANK, आपके सारे नोट्स, नोट्स तो हम खैर कम ही प्रोवाइड करा पाते हैं क्योंकि 4 सब्जेक्ट के नोट्स बहुत मुश्किल हो जाते हैं, लेकिन हिंदी के आपको नोट्स भी प्रोवाइड यहाँ पर कराए जाते हैं। तो इतने बेनिफिट्स एक जगह मिल रहे हैं, तो एक सब्सक्राइब, एक बेल आइकन हिट तो बनता है, और लाइक तो कर दीजिए, इतनी मेहनत के बाद एक लाइक तो बनता ही है, और शेयर कर दीजिए जल्दी से। आप जैसे स्टूडेंट जो इंतज़ार कर रहे हैं इस वाले पेपर के QUESTION BANK का। पहला प्रश्न जा रहा है, भारत में ग्रामीण विकास के विभिन्न कार्यक्रमों का उल्लेख कीजिए। यहाँ पर मैंने 20 क्वेश्चन, वैसे मैं बताती हूँ कि ये वाला प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, ये बहुत है और ये इतना नहीं है। अब ये 20 क्वेश्चन में मैं नहीं कहूँगी कि ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हिस्ट्री में मैं 30 क्वेश्चन लेकर आई थी, वहाँ मैंने बताए हैं, लेकिन यहाँ 20 के 20 आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं और जो बिल्कुल ही बहुत ही होगा उस, उसको मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। अब जैसे प्रश्न है, भारत में ग्रामीण विकास के विभिन्न कार्यक्रम, बिल्कुल बन सकता है आपके एग्जाम में। चलिए आगे चलते हैं। प्रधानमंत्री रोजगार योजना को विस्तार पूर्वक समझाइए, ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में बन सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, भारत सरकार के द्वारा ग्रामीण विकास के कार्यक्रमों की एक रूपरेखा तैयार कीजिए। 99 परसेंट ग्रामीण विकास संबंधित जितने भी यहाँ पर मैंने प्रश्न लिए हैं उनको तो आप ज़रूर कीजिएगा, ग्राम से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं। लेकिन यहाँ पर सिर्फ पूछा गया है प्रधानमंत्री रोजगार योजना, तो जो ग्राम के लिए बनाई गई हैं उन योजनाओं को ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ग्रामीण विकास का क्या अर्थ है? ग्रामीण विकास आर्थिक सुधार और सामाजिक बदलाव दोनों हैं, इस कथन की आपको व्याख्या भी करनी है, ठीक है। तो क्वेश्चंस कुछ ध्यान से समझिएगा। ग्रामीण विकास का पहले आपको अर्थ देना है, क्या होता है ग्रामीण विकास। अब यहाँ पर जो आर्थिक सुधार हैं और यहाँ पर आर्थिक सुधार करने के बाद जो सामाजिक बदलाव होते हैं तो वह क्या है। ग्रामीण विकास में आर्थिक सुधार और सामाजिक बदलाव दोनों हैं, तो व्याख्या करनी है। प्रश्न आगे चलते हैं। ग्राम टॉपिक यही बनेंगे प्रश्न। अब जरूरी नहीं कि जैसा प्रश्न हमने बताया है वैसे ही एज it प्रश्न आए, लेकिन बनेगा प्रश्न जरूर। ग्रामीण विकास का जरूर बनेगा, भारत सरकार की जो योजनाएँ हैं उनका जरूर बनेगा, ठीक है। आर्थिक सुधार से जरूर बनेगा, सामाजिक से जरूर बनेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ग्रामीण विकास योजना क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के क्या लक्ष्य हैं? 99% आप मान के चलिए यहाँ से प्रश्न इस तरह का आपका जरूर पूछा जाएगा। नेक्स्ट है ग्रामीण अर्थव्यवस्था को समझाइए। बहुत अच्छा प्रश्न है, ये भी एग्जाम में बन सकता है। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज से आप क्या समझते हैं? 99% है। अब ये वोकेशनल जो कोर्स है आपका, जो ये पेपर है, इससे पहले कभी इस तरह के पेपर नहीं आए हैं, ना ही इस तरह का कोई सिलेबस था आपका, ये अलग से ऐड हुए हैं। तो पहली बार ये पेपर हो रहे हैं, पहली बार आप भी इसको जो है देख रहे हैं, हम लोग भी पहली बार देख रहे हैं। वैसे जो आपके मेजर सब्जेक्ट हैं जैसे हिंदी, इंग्लिश, हिस्ट्री, जितने भी सब्जेक्ट हैं उनमें सिलेबस में थोड़ा बहुत फेरबदल करके आपको एज it जो है सिलेबस दिया गया है। जैसा ईयरली में था वैसा ही आपको सेमेस्टर में दिया गया है। तो वहाँ से बनाने में कोई परेशानी नहीं हुई क्योंकि लास्ट ईयर के पेपर्स प्रीवियस पेपर थे। लेकिन ये जो आपके टॉपिक हैं ये थोड़ा अलग हैं, तो थोड़ा आइडिया से ये QUESTION BANK आपके लिए तैयार किए गए हैं। तो आइडिया आपको बताइए, हिंदी मिरर जो आपको QUESTION BANK देता है वहाँ से क्वेश्चन ज़रूर बनते हैं, तो विश्वास बना के रखिए, आपके प्रश्न ज़रूर बनेंगे। हम 100% आपको गारंटी नहीं देते हैं, लेकिन हम ज़रूर कहते हैं कि 50 से अबाव आपके नंबर ज़रूर बनेंगे आप अगर आप तैयारी करते हैं। चलिए आगे चलते हैं। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज से आप क्या समझते हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है, जरूर बनेगा एग्जाम में। ग्रामीण विकास की प्रमुख समस्याओं पर प्रकाश डालिए, 99% है। ग्रामीण विकास का क्या महत्व है? 99% है। बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जरूर आएँगे एग्जाम में आपके।
अब आगे है, ग्रामीण विकास के क्या प्रमुख उद्देश्य होते हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है। ग्रामीण विकास के मूल तत्व कौन कौन से हैं? इनको आप घटक भी बोल सकते हैं 99 परसेंट हैं, बिल्कुल ज़रूर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ग्रामीण विकास के कार्य नीतियों के नियोजन के महत्व को स्पष्ट कीजिए। अब यहाँ पर कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, लेकिन समझते नहीं हैं, तो कोई फ़ायदा नहीं है आप स्क्रीनशॉट ले लें और फिर क्वेश्चन को अपने आप पढ़ते रहें। मैं बीच बीच में आपको समझाती भी हूँ कि किस प्रकार के आपके क्वेश्चन हैं, किस तरह से आपको अटैम्प्ट करना है, तो वो चीज़ें आप देखिए। यहाँ पर प्रश्न ये मैंने अलग अलग आपको बताए हैं। ग्रामीण विकास की समस्याएँ, महत्व, उद्देश्य, तत्व, ये आपका एक लेंथी प्रश्न भी बन सकता है और ये आपके शॉर्ट भी जा सकते हैं, तो इसलिए सभी को पढ़िए। नेक्स्ट आपका ग्राम विकास की कार्यनीतियों के नियोजन का महत्व को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, ये भी प्रश्न आपका हंड्रेड परसेंट में नाइन्टी नाइन परसेंट जरूर बन सकता है। नेक्स्ट है ग्रामीण जल स्वच्छता टिप्पणी लिखिए। जो ग्रामीण जल स्वच्छता से संबंधित आप क्या महसूस करते हैं और कौन-कौन सी योजनाएँ हैं, क्या काम चल रहा है, उस पर आपको एक टिप्पणी बनानी है। नेक्स्ट है सामाजिक सुरक्षा के घटकों का वर्णन कीजिए। कौन-कौन से घटक हैं सामाजिक सुरक्षा के, किस प्रकार से समाज जो होता है उसकी सुरक्षा की जाती है, वो कौन-कौन से घटक हैं जिनके द्वारा हम समाज को एक सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार से आपका ये प्रश्न का आंसर बनेगा। स्वास्थ्य देखभाल पर एक निबंध लिखना है। स्वास्थ्य से संबंधित क्या-क्या योजनाएँ चल रही हैं, ग्राम से संबंधित यहाँ पर जितना भी पढ़ना है, क्योंकि जो आपका पेपर का नाम है आपने देखा भी होगा, रूरल गवर्नमेंट के बारे में यहाँ पर पढ़ना है आपको, जिससे जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर बन रहे हैं सब आपको किससे अटैच करके पढ़ने हैं, रूरल एरिया से। स्वास्थ्य देखभाल भी, सामाजिक सुरक्षा भी, जल, जल स्वच्छता तो मैंने यहाँ ग्रामीण डाल ही दिया है। फिर है स्वास्थ्य अवधारणा के बारे में विस्तार पूर्वक समझाइए, क्या है जो स्वास्थ्य अवधारणा है, क्या है स्वास्थ्य, तो इसमें क्या क्या चीज़ें आएंगी जो ग्राम बेस पर हो रही हैं, वहाँ पर वो सारा आपको लिखना है। तो टॉपिक पढ़िए, टॉपिक को समझिए और फिर उन टॉपिक को याद कीजिए, पढ़िए, याद मत कीजिए चाहे, और फिर अटेम्प्ट करिए आंसर अपने। अब देखिए यहाँ पर भूमि सुधार कहाँ पर होगा? भूमि सुधार ये ग्रामीण एरिया में होता है और पहले भी हुआ है और अभी भी काफ़ी चल रहा है। जैसे वो आपका चकबंदी आई थी, फिर उसके बाद काफ़ी काम हुआ है। तो भूमि सुधार से आप क्या समझते हैं और भूमि सुधार में क्या महत्व है?
भारत सरकार द्वारा स्वच्छता को लेकर कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, उनकी एक रूपरेखा तैयार कीजिए। स्वच्छता से संबंधित प्रश्न ज़रूर बनेगा, स्वास्थ्य से संबंधित ज़रूर बनेगा, सामाजिक सुरक्षा से ज़रूर बनेगा, आर्थिक और आपका सामाजिक ज़रूर बनेगा, अर्थव्यवस्था से संबंधित ज़रूर बनेगा। तो प्रश्न कुछ ऐसे उठाए गए हैं कि ये टॉपिक आपके आएँगे ही एग्ज़ाम में। पर्यावरण स्वच्छता संबंधी समस्याओं का उल्लेख कीजिए। जो हमारा पर्यावरण है उसकी स्वच्छता संबंधी क्या समस्याएँ हैं, उन समस्याओं के बारे में आपको पढ़ना है। सामाजिक सुरक्षा क्या है, ये प्रश्न देखिए मैंने ऊपर भी आपको बताया था। सुरक्षा से संबंधित अर्थ परिभाषा देते हुए उसके घटकों का वर्णन करना है आपको। चलिए नेक्स्ट है आपका, भारत सरकार की सामाजिक सुरक्षा की संबंधित क्या योजनाएँ हैं, इसके बारे में सामाजिक सुरक्षा कितने प्रकार की होती है, सामाजिक सुरक्षा का क्या महत्व है। मैंने अलग-अलग यहाँ पर आपको इतना सारा कंटेंट ये दे दिया है और यहाँ से प्रश्न आपका 99 जरूर बनेगा। नेक्स्ट चलते हैं, सामाजिक सुरक्षा कितने प्रकार की होती है, ये हो चुका है। उद्यमिता से क्या आशय है, उद्यमिता की प्रमुख विशेषताओं को समझाइए। ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है और ये लास्ट यूनिट से आपका उठाया गया है। उद्यमिता क्या है, इसका क्षेत्र व कार्य को विस्तार पूर्वक आपको बताना है। प्रश्न बहुत अच्छा है, ये भी प्रश्न आप जरूर तैयार कीजिएगा। नेक्स्ट है, उद्यमिता का ग्रामीण विकास योजना में क्या महत्व है, वर्णन कीजिए। वैसे मैंने आपको सिर्फ ट्वेंटी बताए थे तो लेकिन ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर क्वेश्चन आपके बन चुके हैं। शुरू में ट्वेंटी बताए थे, ध्यान नहीं था कि इतने बना दिए गए हैं। तो चलिए आप भी बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, एक लाइक और एक शेयर के साथ। शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास ये कंटेंट पहुंचेगा और आप शेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी की केयर करते हैं। हमने आपकी केयर की तभी हमने आपको इतनी अच्छी BECHEN BANK upload किया और आपको शेयर किया। तो बने रहिए आप भी हिंदी मिरर के साथ, एक सब्सक्राइब, शेयर और लाइक के साथ।